अगर हमें पूरी जर्नी का टाइम निकालना है यहां से बॉल को फेका और बॉल यहां जाकर गिर गए यह हो गया हमारे पास में इनिशल पॉइंट और यह हो गया हमारे पास में फाइनल पॉइंट पूरी जर्णी का टाइम निकालने के लिए हमने आपको एक बढ़ी आसा फॉर्मूला बताया आप उस फॉर्मूले का यूज़ करके पूरी जर्णी का टाइम निकाल सकते हैं 2 u sin theta upon g और पूरी जर्णी के टाइम को हम बोलते हैं टाइम of flight नीचे से उपर जाने का टाइम भी आप निकाल सकते हैं टाइम of ascent टाइम of flight का आधा करेंगे तो टाइम of ascent निकल जाएगा टाइम of flight का हाफ करेंगे तो टाइम of descent निकल जाएगा टाइम of ascent और descent बराबर होते हैं आपस में मतलब वो एक common बात थी और बड़े आराम से हम लोग उसे कर पा रहे थे लेकिन जब time of flight को थोड़ा advance level पर हम लोग पढ़ते हैं time of flight को हम थोड़ा ध्यान से देखते हैं तो कुछ इस तरीकी की problem आती है बचो हमने एक ball को 20 meter per second की velocity से through किया ground level से 45 degree का angle बनाते हुए ball दो बार ground level से 5 meter की height पर आती है बचो एक बार यहाँ नीचे से उपर जाते time और एक बार यहाँ उपर से नीचे आते time यह highest point है समझारी बचो बात ball दो बार भाई अगर पूरी journey का time निकालना है बहुत basic formula है लेकिन अगर random time निकालना है random का मतलब है यहाँ से लेकर यहाँ तक का time निकालना है यहाँ से लेकर यहाँ तक का time निकालना है फिर हम क्या करेंगे यह हम लोगों को देखना है देखो ball दो बार ground level से 5 meter की height पर आ रही है तो जो method मैं अब apply करने जा रहा हूं बच्चो अगर वहाँ से time की दो value निकल कर आती है तो यह बात proof हो जाएगी कि ball दो बार ground level से 5 meter की height पर होगी और अगर time की एक ही value निकल कर आती है तो ball एक ही बार 5 meter की height पर होगी और जब ball एक बार कुछ height पर होती है तो वो highest point होता है यह बात याद रखेगा ठीक है चलिए अब हम apply करते है motion की second equation y की direction में motion की second equation है भहिया uyt plus half ayt square यह हमारी motion की second equation है बचो हमने इस point को माना initial point और इस point को माना final point वो तो तुम किसे भी मान लो कोई फरक नहीं पड़ता है यानि चाहे तो इसे मान लो या इसे मान लो time की दो ही value निकल कर आएंगे इसे माना initial इसे माना final जड़ा बताओ दोनो point के बीच की ध्यान से दोनो point के बीच की उंचाई कितनी है भाई ये तो जमीन पर है ये थोड़ी सी उंचाई पर है तो इन दोनों के बीच की जो height है height height बचो height की बात कर रहा हूँ है वो 5 मीटर है तो y की जगा रखा जाएगा 5 समझ आ गई बात कोई परेशानी कोई दिक्कत तो clear कर लीजेगा आप मुसे वीडियो को pause करके तुरंद मेरे पास में न कॉल कर लीजेगा अगर कोई परेशानी रहेगी यहाँ पर अब देखो u y को मैं क्या लिखने वाला हूँ u y को मैं लिखने वाला हूँ u sin theta ये कितना है 20 ये कितना है 45 तो ये बनेगा मेरे पास में 20 cos 45 और ये बनेगा मेरे पास में 20 sin 45 समझा रही बच्चों बात यानि u y y की direction में जो initial velocity है वो है 20 sin 45 और साथ में है t माना यहाँ से लेकर यहाँ तक जाने में t time लगता है ठीक है a y की value minus के 10 y की direction में acceleration gravity के बराबर 2 से divide करेंगे ये बन जाया का minus के 5t square अब आप देखो बच्चों आगे 5 is equal to 20 sin 45 की value है 1 upon under root t minus के 5t square पूरी equation को 5 से divide करो यहाँ 5 से divide करेंगे 1 यहाँ 5 से divide करेंगे 4 यहाँ 5 से divide करेंगे 1 तो यह बनेगा हमारे पास में 1 is equal to 4 upon under root 2t minus t square दोनों को equal to से इधर लेकर आते हैं t square minus के 4 upon under root t plus 1 is equal to 0 लो भईया यह हमारी quadratic equation बन गई है time के term में ओके बचो यह हमारी क्या बन गई है quadratic equation किसके term में time के term में time के term में यह हमारे पास में quadratic equation है अब चूंकि यहाँ under root 2 आ रहा है तो मुझे लगता है कि यह factor वाले method से तो नहीं हो पाएगा हमें कुछ नया ही method चुनना पड़ेगा को नया ही method देखना पड़ेगा तो हम इसे quadratic formula से solve करेंगे quadratic formula से बचो कैसे ज़रा देखिए t square के सामने लिखा हुआ है 1 यानि a की value हो गई है 1 t के सामने लिखा हुआ है यह यानि b की value हो गई है minus के 4 upon under root 2 और यह लिखा हुआ है 1 यानि c की value हो गई है 1 a की value हो गई है 1 b की value हो गई है minus के 4 upon under root 2 और c की value हो गई है 1 समझा रही है बात अब देखिए हम क्या करने वाले है time की value निकालने का जो तरीका होगा ना मचो वो यह होगा minus के b plus minus under root b square minus के 4ac upon 2a देखो यार यहां के बाद तो मैं नहीं करूँगा क्योंकि यहां के बाद बहुत ही आसान है कुछ नहीं करना है a की value है 1 b की value है ये और c की value है ये तीनों values को उठाकर यहां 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 put करना है एक बार बीच में plus लेना है और एक बार बीच में माइनस लेना है आप लोगों को आंसर बन जाएगा इस तरीके से हम problem को solve करेंगे time की दो values आपके सामने निकल जाएगी बचो यहां से एक बार बीच में plus लीजेगा और इन सारी values को रखिएगा एक बार बीच में माइनस रखेगा इन सारी values को रखेगा जो छोटी value आएगी time की वो यहां से लेकर यहां तक का time है और जो बड़ी value आएगी time की वो यहां से लेकर यहां तक का time है बचो बताइए आप लोगों को समझ आया या नहीं आया किस तरीके से हम problem को solve करेंगे अरे हमें यहां से लेकर यहां तक का time निकालना है ना यार तो हमने motion की second equation को सिर्फ यहां से लेकर यहां तक apply किया y की direction में यह बहुत जरूरी है बचो कि motion की equation को कौन सी direction में लगाया जा रहा है x की direction में या y की direction में हमने motion की second equation को apply किया है y की direction में जब हमने apply किया तो हमारे पास में पूरी quadratic equation बनी problem को solve करेंगे यहां से हमारा time calculate हो जाएगा दो time निकल कर आएंगे एक negative और एक positive solve करेंगे that's all problem solve करिये no down फिर आगे बात करते हैं बचो